Work power energy के एक और सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है Lecture 11 और जैसे मैंने कहा था हम बनाएंगे problems based on elasticpotentialenergy। पिछले लेक्चर देखे कि नहीं, ऐसा पूछना पड़ता है, क्योंकि अगर देखे हो तो मज़ा आ जाएगा आज के सेशन में। मतलब सारे न्यूमेरिकल्स बड़े आसानी से आप लगा लोगे, एंजॉय करोगे। ठीक है, बहुत खतरनाक डेमोन्स्ट्रेशन है, बहुत खतरनाक, देखते जाओ। और अगर नहीं देखे हो तो उस वीडियो को जाके देख लेना पहले। वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे लेक्चर्स की प्लेलिस्ट लगी हुई है, लेक्चर 1 से लेके लेक्चर 10 तक, ये तो 11th है। एनीवेज, तो कहानी की शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न के साथ। ये बेस्ड है एक वायर पे, स्प्रिंग पे नहीं, वायर पे बेस्ड है। हाँ, लेकिन ये भी इलास्टिक नेचर का रहेगा। देखिए, इस दुनिया में जितनी भी वस्तुएं हैं सब किससे मिलके बनी होती हैं। अगर हम सीधा वायर की बात करें तो सर वायर के अंदर भी छोटे-छोटे एटम्स होंगे, वो एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं कुछ ऐसे। ठीक है, जूम करके दिखाएं तो जब हम इस वायर को स्ट्रेच करते हैं तो क्या होता है, तो सर ये जो एटम्स के बीच की स्पेसिंग होती है वो थोड़ी सी बढ़ जाती है। हाँ, लेकिन ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करना, नहीं तो परमानेंट उसमें चेंज आ जाएगा। तो कुछ हद तक हर एक ऑब्जेक्ट जो है वो इलास्टिसिटी को शो करता है, इलास्टिक नेचर को एग्जिबिट करता है। ठीक है, अगर आप उतना खींचेंगे तो वापस से वो अपने ओरिजिनल शेप और साइज को रीगेन कर लेता है, इसी को इलास्टिक नेचर हम कहते हैं। एनीवेज, तो सर इसका इस प्रॉब्लम से क्या ताल्लुक है, चलो बताते हैं, पढ़ते हैं। सबसे पहले पहले पढ़ते हैं सवाल, फिर पूरा डेमो दिखाता हूँ आपको। ठीक है, length of a steel wire increases by 0.5 centimetre. एक स्टील वायर है जिसकी लंबाई 0.5 सेंटीमीटर से बढ़ जाती है जब उस पर एक लोड लगाया जाता है 5 किलो का। वैसे यहाँ पे वेट लिखा हुआ है, इनको यहाँ पे वैल्यू न्यूटन्स में देना चाहिए था। एनीवेज, तो हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे न्यूटन्स में। ठीक है, वेट केजी में नहीं होता, वेट न्यूटन्स में होता है, वो एक force है। ओके, दो चीज़ें हमें यहाँ पे बताना है कि force कांस्टेंट कितना है, मतलब के कितना है वायर के लिए। जैसे स्प्रिंग के लिए निकालते हो वैसे यहाँ वायर के लिए निकालोगे। जैसा स्प्रिंग में करते थे एग्जैक्टली वैसा ही यहाँ पर वायर के साथ आपको करना है। वायर बना के दिखाएंगे, रुक जाओ। साथ में ये बताना है कि इसको स्ट्रेच करने में कितना कार्य करना पड़ेगा, work done in stretching the spring. देखो, work done स्प्रिंग के लिए हम लोग निकाल चुके हैं, ठीक है, work done is energy stored, याद रखना। और हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, कितना होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर। समझ में आया? याद रखो, work done by spring force. ठीक है, अच्छा, तो कंडीशन ऐसी है सर, थोड़ा सा छोटा हो जाता हूं मैं। देखो, ये है वायर की का इनिशियल पोजीशन, इनिशियल स्टेट। ठीक है, जरा जूम करके दिखाते हैं, ये यहाँ पर है। अब यहाँ पर मैं force लगाऊंगा और force लगा करके इसको मैं खींचूंगा। खींचने से क्या हो जाएगा, खींचने से कहानी कुछ ऐसी हो जाएगी। अरे सर ये क्या कर दिया आपने, चलो रिपीट करते हैं एनिमेशन को। ये इनिशियल स्टेट है, यहाँ पर देखो ये पोजीशन 1 है। कोई भी एक्सटेंशन हुआ है इसमें? नहीं सर, कोई एक्सटेंशन नहीं हुआ है। मतलब ये जो जीरो की पोजीशन है, ना कोई force है ना कोई डिस्प्लेसमेंट है। ठीक, और हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि भाई 50 के force पे, मतलब ये देखो ये है 50 का force, ये है 50 का लेवल, 50 के force लगाने पर कितना डिस्प्लेसमेंट आ जाता है सर, इतना डिस्प्लेसमेंट आता है। इतना मतलब कितना सर, 0.5 का। तो ये लिखो 0.5 सेंटीमीटर, वैसे मैंने यहाँ पे शो कर दिया।
ठीक, ऐसा ग्राफ बनता है, ये तुम देख चुके हो, ठीक है। ग्राफिकली हर चीज़ मैंने समझाई है, क्योंकि जैसे जैसे आप force, जितना ज़्यादा आपको खींचना है उतना ज़्यादा force लगाना पड़ेगा। तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगर आपको इसको ऐसा मान लो, ये यहाँ पे देखो कितना है ये सर, ये पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, मेरे को यहाँ तक खींचना है, ठीक है, मतलब मुझे खींचना है इसको by an amount of zero point two five, मैं इतना खींचना चाहता हूँ, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से खींचना चाहता हूँ, तो मेरे को कितना force लगाना पड़ेगा, इतना हो सकता है ये पच्चीस न्यूटन के आसपास आए, ठीक, जितना एक्सटेंशन उतना ज़्यादा force. ओके, अब आपको सबसे पहले तो force कांस्टेंट कैलकुलेट करना है, ये बड़ा आसान है। देखिए कैसे होगा, ये दो पोजीशन समझ गए, वन मतलब ये वाला है, ठीक, और जो टू है वो है मतलब ये वाला, ये इस पोजीशन के लिए फिफ्टी न्यूटन force, और ये डिस्प्लेसमेंट है ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का। देखिए F is equal to K X होता है, बिंदास लगाओ यहाँ पे, बिंदास, कोई दिक्कत नहीं। force कितना है सर, force है ये वाला फिफ्टी न्यूटन्स का, बहुत बढ़िया, तो इसको प्लग इन कर दो यहाँ पे। के क्या करना है, हमें कैलकुलेट करना है, एक्स डिस्प्लेसमेंट कितना है सर, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स। एक चीज याद रखना, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स, तो प्यारे बच्चों ये जो सेंटी होता है ना, ये ten to the power minus two होता है, मीटर को वैसा का वैसा छाप दो तो आप इसको लिख सकते हो zero point five into ten to the power minus two. यहाँ पे मैं वैल्यू पुट करता हूँ, force के जगह पचास और एक्स के जगह point five into ten to the power minus two, solve करने पर इतना आ गया, ये है force कांस्टेंट। पहली चीज हो गई, ओके सर। दूसरी देखिए क्या निकालना है सर, दूसरे में हमें बताना है सर ये work done कितना है स्ट्रेचिंग दी वायर, तो कितना लगाओगे, हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक है। पूरा एकदम फंडामेंटल लेवल से जाने की जरूरत नहीं, work done by the spring मतलब work done by the force जो है ना वो कितना होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। अगर एक्स का कंप्रेशन आया तो हाफ के एक्स स्क्वायर आया, ओके। तो लगाते हैं वन से टू के लिए लगा लो, के का वैल्यू टेन थाउजेंड है, एक्स का वैल्यू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स है, मीटर्स में रख देना यहाँ पे, मैं रख देता हूँ। सॉल्व करोगे बच्चों तो ये कितना निकल करके आएगा, देखिए ये आ जाएगा point one two five joules. समझ गए? ठीक है सर, इतना तो समझ गए। क्या कोई और तरीका है? बिल्कुल, बहुत सारे तरीके हैं। एक और तरीका आपको बताते हैं। मैंने आपको बताया था कि अगर आप इस ट्रायंगल का जो एरिया है वो कैलकुलेट कर लेते हैं तब भी आप ENERGY स्टोर्ड या work done कैलकुलेट कर लोगे। तो work done वन से टू एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है सर? ये होता है बेस। अच्छा ये क्या होता है भाई? ये हाइट होता है सर। क्या होता है formula sir? Half of base into height करते हैं। तो बेस कितना है सर? पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। हाइट कितना है? फिफ्टी न्यूटन। समझ में आया? ओके, बस इस वैल्यू को जब आप प्लग इन करोगे यहाँ पर, ये देखो मैंने रख दिया है, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेना, बेस और ये हाइट। फिर से आंसर कितना आएगा? पॉइंट वन टू फाइव। चलो ठीक है सर, work done आपने एक तो सिंपल फॉर्मूले से बता दिया जो हमने डेरिवेशन के एंड पे कैलकुलेट किया था, ये आपने ग्राफिकल मेथड से बता दिया, कोई और तरीका बताओ ना। work done तो force इंटू डिस्प्लेसमेंट भी होता है सर, उस तरीके से बताओ तो हम माने, हम्म, तभी तो मज़ा आएगा physics पढ़ने में। हम्म, सारे नज़रिए, सारे अप्रोचेस।
चलो, work done is equal to force into displacement, इस तरीके से अब आपको समझाते हैं, ठीक है। क्या है? force इंटू डिस्प्लेसमेंट। लेकिन यहाँ पर देखिए ये जो force है ना थोड़ा सा नटखट है। मेरे को अगर इतना डिस्प्लेसमेंट माँगता है, इतना, जरा जूम करूँ, मेरे को इतना सा डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो उसके लिए आपको कितना force लगाना पड़ेगा सर? इतना लगाना पड़ेगा। मेरे को अगर यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो मुझे इतना force लगाना पड़ेगा। मेरे को यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो मुझे इतना बड़ा force लगाना पड़ेगा। तो force तो चेंज हो रहा है सर, तो कौन सा force लें, ये वाला लें कि ये वाला लें कि ये वाला लें, कौन सा force लें? force इंटू डिस्प्लेसमेंट लगाना है तो कोई एक सिंगल force की वैल्यू तो लेनी पड़ेगी। तो आप कुछ मत करो, आप एवरेज ले लो। क्या हो जाएगा, यहाँ पे कितना है सर? जीरो है। यहाँ पे कितना है? फिफ्टी, बस लगा लो, zero plus fifty by two कर लो, खेल खत्म हो जाएगा, ठीक। और डिस्प्लेसमेंट कितना है सर? डिस्प्लेसमेंट है यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब ये है पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का, तो point five into ten to the power minus two, ठीक है। सॉल्व कर लो, कैलकुलेटर में पंच कर लो, आंसर फिर से कितना आएगा? Zero point one two five. तीन अप्रोचेस बता दिए मैंने इस सवाल में, सिर्फ work done कैलकुलेट करने के। मजा आया? चलो अब आ जाते हैं एग्जाम्पल टू पे। किसकी बात हो रही है? कुछ कार सिमुलेशंस की बात हो रही है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट है छोटा सा, ऐसा समझ लो आप, ओके। तो चलो देखो, to simulate car accidents auto manufacturers study the collision of moving cars with mounted springs of different spring constants. भाई पहला सेंटेंस पढ़ के बिल्कुल नहीं घबराना है, टेंशन मत लो, हर चीज विजुअलाइजेशन के साथ आपको दिखाएँगे, ठीक है। Consider a typical simulation with a car of mass 1000 kg moving with a speed of 18 kmph kilometer per hour. Smooth road, friction का कोई केस नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। And colliding with a horizontal mounted spring of spring constant 6.25 into ten raised to 3 newton per meters. बहुत बढ़िया। स्प्रिंग कितना कंप्रेस होगा? केस जो है ना बच्चों वो कुछ ऐसा है, समझ में आया? <laughs> जूम करें, चलो दिखाते हैं आपको। यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल स्प्रिंग है, ठीक है, थोड़ा सा जूम आउट करें, ये लो, हाँ जी अब सही है, ये स्प्रिंग है। कार जो है इसकी क्रैश टेस्टिंग हो रही है, ऐसा समझ लो। तो स्प्रिंग से जाके टकराएगा यहाँ पे, तो ये जब टकराता है तब उसका पोजीशन वन है। इस समय उसकी वेलोसिटी है 18 kilometre per hour. By the way यहाँ पे कन्वर्जन करना पड़ेगा मेरे भाई, मीटर पर सेकंड में आना चाहिए वो आपको, नहीं तो मैं बताऊँगा, ठीक। अच्छा, उसके बाद क्या होगा सर, जब वो स्प्रिंग से टकराएगा ना तो स्प्रिंग क्या करेगा, इसमें एक स्प्रिंग force लगाएगा इस तरफ, किस इस तरफ, और वो क्या करेगा, इस वेलोसिटी को 18 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी को धीरे धीरे कम करते जाएगा, मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन, जिसको कि हम डिसेलरेशन, जिसको कि हम रिटार्डेशन भी कहते हैं, ऐसा कुछ प्रभाव पड़ेगा। और धीरे धीरे ये आगे बढ़ता तो जाएगा, स्प्रिंग कंप्रेस होता जाएगा, और लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा सर, ये रुक जाएगा। बहुत बढ़िया, रुक जाएगा तो मतलब दो पॉइंट पे, पोजीशन टू पे वेलोसिटी गई सर शून्य। अच्छा, इतना हो गया। अब क्या करें, चलो क्वेश्चन को, डेटास को हम लोग सबसे पहले लिख लेते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, तो इसका मास हमको दे रखा है कितना, वन थाउजेंड के जी, लिख लो, ठीक। साथ में यहाँ पे जो स्प्रिंग कांस्टेंट है वो सिक्स पॉइंट टू फाइव। अच्छा, इससे पहले मैं इस डेटा को लिखता हूँ, एटीन किलोमीटर पर आवर, ये उसकी वेलोसिटी है। एक चीज़ याद रखना, किलोमीटर पर आवर, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो बच्चों एक हज़ार मीटर होते हैं। एक घंटे में साठ मिनट और एक मिनट में साठ सेकंड, तो सेकंड्स में अगर कन्वर्ट करोगे तो साठ गुणा साठ हो जाएगा छत्तीस सौ सेकंड। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो वो कितना होता है, ये आता है five by eight metre per second. तो आप एक चीज़ का याद रखना, ये जो वन किलोमीटर पर आवर जो होता है वो होता है five by eighteen metre per second, ठीक है। ये तरीका है कन्वर्ट करने का, बार बार ऐसा करने की ज़रूरत नहीं, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देना, मीटर पर सेकेंड में आ जाएगा। ये लोग भी बदमाशी करते हैं, किलोमीटर पर आवर में देते हैं, कई बच्चे उसी को लेकर के वैल्यू पुट कर देते हैं और गड़बड़ हो जाता है। आप वो गलती मत करना। मुद्दे पे आते हैं, फाइव बाई एटीन याद रखो। जैसे ही आपने किया तो एटीन एटीन कैंसिल, आया आंसर फाइव। वेलोसिटी हो गया, के का वैल्यू लिख लिया सर, ठीक है। सवाल समझ में आ गया। यहां पर आप सीधा लगाओ ENERGY कंजर्वेशन, सिखा दिया है मैंने ENERGY कंजर्वेशन लगाना, WORK ENERGY लगाना भी सिखा दिया है, ठीक है। उससे पहले न्यूटन के सेकेंड लॉ फर्स्ट लॉ वो भी आपको अप्लाई करना सिखाया है। तो चलो यहाँ पर <coughs> लगाते हैं ENERGY कंजर्वेशन, ठीक है। तो मुझे जगह बदलनी पड़ेगी भाई, जगह चेंज करते हैं। यहाँ देखिए और छोटा हो जाओ, okay. ENERGY at position one is equal to ENERGY at position two, ये कौन कहता है, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY, ठीक है। अच्छा, ENERGY at one is equal to ENERGY at two. One पर कौन सी ENERGY है सर, ये क्योंकि मोशन में है तो काइनेटिक ENERGY है, बाय वर्च्यू ऑफ मोशन क्या होता है, काइनेटिक ENERGY, ठीक है। अब यहां काइनेटिक ENERGY शुद्ध कौन सी ENERGY है, काइनेटिक, ठीक है। क्या कोई पोटेंशियल ENERGY है यहाँ पे, नहीं है। हालांकि मैं लिख देता हूं इसको, देखो K one plus U one, K two plus U two, हाँ जी बिल्कुल ठीक। के वन क्या होगा, kinetic energy, half M V square, बहुत बढ़िया। यहाँ पर क्या कोई स्प्रिंग कंप्रेस हुआ है, नहीं। यहाँ पर स्प्रिंग कैसा है, मस्त एकदम रिलैक्स्ड पोजीशन में, कोई दिक्कत नहीं है उसको। तो ना उसमें कंप्रेशन हो रहा है, ना एक्सटेंशन ना कंप्रेशन, तो रिलैक्स्ड है वो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर पोटेंशियल ENERGY कहाँ पे आएगा, नहीं आएगा, जीरो। कौन सी पोटेंशियल ENERGY की बात कर रहा हूं मैं, spring potential energy, elastic potential energy, ठीक है जी, के टू। लेकिन सर यहाँ आते आते ना रिटार्डेशन होता है और इसकी वेलोसिटी घटते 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 पोजीशन टू पे बिल्कुल जीरो हो जाती है सर, बिल्कुल जीरो। तो के टू का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो। और यू टू का वैल्यू, हाँ सर स्प्रिंग कितने से कंप्रेस हो गया, देखो इतना अमाउंट कंप्रेस हो गया, एक्स अमाउंट, तो यू टू कितना हो जाएगा, हाफ के एक्स स्क्वायर हो जाएगा। कितना, हाफ के एक्स स्क्वायर।
कोई टेंशन नहीं, आपको बस इक्वेशन को सॉल्व कर लेना है, आपका खेल खत्म हो जाएगा। देखिए कैसे, ये देखिए हाफ, ये मास कितना है सर 1000 रखो, वेलोसिटी कितना है सर 5 रखो, is equal to half के कितना है 6.25 रखो, ठीक है, 6.25 into ten to the power three, और यहाँ पर क्या आ जाएगा x square. By the way ये यहाँ पे स्क्वायर नहीं है, क्षमा करें, इसको नोट्स में मैं सुधार दूंगा, ठीक, हाफ के एक्स स्क्वायर ये हो गया। अच्छा सर ये भी हो गया, बस आपको एक्स के लिए सॉल्व करना है, ये वैल्यू निकल करके आ जाएगी 4 मीटर। समझ गए? हाँ ठीक है सर, आपने कंजर्वेशन मैकेनिकल ENERGY तो लगा दिया, लेकिन मज़ा आ जाता अगर कि WORK ENERGY लगा करके आप इसको कैलकुलेट करते, तो चलो बताते हैं वो भी। <laughs> ठीक है, एक और तरीका देखो, ठीक, ये तरीके, ये अपने ऑप्शंस वर्कआउट करना बहुत ज़रूरी है, सारे ऑप्शंस को, अप्रोचेस को एक्सप्लोर करना बहुत ज़रूरी है। जीवन में भी सारे ऑप्शंस एक्सप्लोर करो और फिर डिसाइड करो आगे किस दिशा में बढ़ना है। यहाँ पे तो हम सॉल्व करना हमारा उद्देश्य है, सीख रहे हैं हम ऑप्शंस एक्सप्लोर करके। तो WORK ENERGY ये कहता है सर कि यहाँ से यहाँ तक जो WORK भी फोर्सेस WORK कर रहे हैं वो चेंज इन काइनेटिक ENERGY के बराबर रहेगा, तो मैंने लिख दिया, जानते हो तुम लोग। ठीक है सर, तो यहाँ पे कौन से फोर्सेस WORK कर रहे हैं बच्चों? यहाँ पर ये भाई साहब WORK कर रहे हैं, कौन सा force है? ये स्प्रिंग force है। यहाँ पर स्प्रिंग force कम है, यहाँ थोड़ा ज़्यादा है, यहाँ और ज़्यादा है, और ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा है यहाँ पर पोजीशन 2 पे स्प्रिंग force. तो स्प्रिंग force का जो वैल्यू है ना, जैसे जैसे स्प्रिंग दबते जाता है वैसे वैसे स्प्रिंग force या रेस्टोरिंग force का वैल्यू बढ़ते जाता है। कहाँ? यहाँ पे 0 है और यहाँ पे कितना है 2 पे के एक्स। ठीक है सर, ठीक है, अच्छा चलो तो लिखो WORK done. कौन कौन से फोर्सेस पिक्चर में आ रहे हैं सर? स्प्रिंग force है, अच्छा करते हैं। स्प्रिंग force कितना होता है सर? एक्चुअली वो होता है हाफ के एक्स स्क्वायर, हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है बताते हैं चलो उसके बारे में भी। के टू सर यहाँ तक आते आते ना ENERGY मतलब एकदम सुस्त पड़ जाता है, वो वेलोसिटी जीरो हो जाती है, तो 2 पॉइंट पे काइनेटिक ENERGY भी जीरो हो गई। अच्छा सर यहाँ पर ना एक्चुअली, अ, यहाँ पे क्या हो रहा है कि थोड़ा सा जगह चेंज करता हूँ मैं। के वन यहाँ पर सर वेलोसिटी तो है तो काइनेटिक ENERGY भी रहेगा, कितना रहेगा? हाफ एम वी स्क्वायर रहेगा सर, तो वो कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, अब हम क्या करते हैं बच्चों, देखिए जरा मैं पुट करता हूँ spring force, work done by the spring force. आप देखो स्प्रिंग force कहाँ लग रहा है सर? ये तो लेफ्ट में लग रहा है, हाँ, इसको अपोज करेगा ना, और डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है सर? राइट में हो रहा है। दोनों के बीच में एंगल कितना है? 180 डिग्री है। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर WORK done जो रहेगा माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर रहेगा। समझना है, अगर स्प्रिंग force, ध्यान से रखना, अगर स्प्रिंग force और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में रहते हैं, उस केस में जो WORK done रहेगा वो रहेगा प्लस में हाफ के एक्स स्क्वायर। अगर स्प्रिंग force इस तरफ है, डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट में है, तो WORK done रहेगा माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। समझ गए? इतना सा फंडा, इतना सा फंडा याद रखो। तो यहाँ पे क्या रखोगे सर? माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर रखेंगे। ठीक, अच्छा लेकिन ये तो सर ठीक है, ये तो फॉर्मूले से बताइए ना फंडामेंटली, तब तो समझेंगे। चलो force इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, हाँ सर होता है। force कितना लोगे, तो force तो सर चेंज हो रहा है, कैसे लें? पिछला सवाल में क्या किए थे, एवरेज force लिए थे ना, तो यहाँ पे भी ले लो, क्योंकि सर force की कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं है। एक से दो के बीच में force बढ़ते ही जा रहा है, शून्य से लेके के एक्स तक बढ़ रहा है, तो आप उसका एवरेज ले लो। डिस्प्लेसमेंट कितना है सर, एक्स ले लो, तो ये लो, ये force हो गया, डायरेक्शन इस तरफ, डिस्प्लेसमेंट हो गया, कहाँ डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, कंप्रेशन इस तरफ हो रहा है, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया। दोनों के बीच में एंगल कितना है सर, 180 डिग्री, तो कितना रखोगे यहाँ? भाई मेरे कॉन्सेप्ट क्लियर है, एकदम क्लियर है, और मैं चाहता हूँ कि वीडियो देखते के साथ साथ आपके कॉन्सेप्ट्स भी एकदम परफेक्ट हो जाए, ठीक है। कितना आएगा सर, फिर से माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर आएगा, करके देख लो यार, क्यों टेंशन लेना, ठीक। तो मैंने क्या किया है बच्चों, यहाँ पे work done by spring force minus half K X square put up कर दिया, और यहाँ पर काइनेटिक ENERGY 1, ये माइनस साइन रहेगा ना, भूल मत जाना, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। अब मेरे ख्याल में आप चाहो तो माइनस माइनस हटा दो, और समय आ गया है कि हम वैल्यू को प्लग इन करें और सवाल को और आगे बढ़ाएं। चलो देखते हैं, देखते हैं। मैं एक काम कर रहा हूँ, इस वाले को ना इधर लिख रहा हूँ, हाफ एम वी स्क्वायर, देखते जाओ। मास कितना है सर, मास है 1000 किलो, रखो। वेलोसिटी कितनी है सर, ये है 5, रखो स्क्वायर के साथ। हाफ के एक्स स्क्वायर रखो, हाफ के कितना है ये है सर, पुट करो। X square as it is छोड़ दो, क्योंकि आपको निकालना क्या है, मैक्सिमम स्प्रिंग कितना दबेगा भाई, यही तो कैलकुलेट करना है। तो ये लो भाई, अब ये बच्चों वाला कैलकुलेशन मैं नहीं बताने वाला, आप करते रहना कैलकुलेट, ठीक है। इक्वेशन कैसे बनेगा यहाँ तक मैंने पहुंचा दिया, ठीक, एकदम स्पून फीडिंग नहीं होगी। ये आ गई एक्स की वैल्यू, कितनी आई, 4 मीटर। तो यहाँ पर बच्चों हमने यूज़ किया WORK ENERGY थ्योरम, पिछले बार हमने यूज़ किया था कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY, यहाँ पर भी 4 आया था, और यहाँ पर इसमें WORK ENERGY यहाँ पर भी 4 आएगा, वही आंसर आएगा। एवरीथिंग इज कनेक्टेड, ठीक है, ठीक है सर। सवाल को थोड़ा सा और आगे बढ़ाएं, चलो देखते हैं। एक और चीज़ देखो आप, सेम एग्जाम्पल है, फिर से आपको क्या निकालना है, स्प्रिंग में कंप्रेशन निकालना है, ठीक है। थोड़ा सा ट्विस्ट है, अब आपको मैं ट्विस्ट बताता हूँ क्या है वो। ट्विस्ट ये है कि इस बार जो है एक नए force जो है वो पिक्चर में आ गया। कौन सा force है, फ्रिक्शन। फ्रिक्शन force बोलने की जरूरत नहीं, फ्रिक्शन बोले तो समझ में आ जाना चाहिए कि भाई वो force है, न्यूटन में लिखना है आपको, एक्सप्रेस करना है। अब तो सर एक और force आ गया, पहले ये स्प्रिंग force वो कार की स्पीड कम कर रहा था, अब फ्रिक्शन भी आ गया, दोनों मिलकर कार की स्पीड कम करेंगे तो बहुत जल्दी कम कर देंगे। तो पहले 4 मीटर कितना था आंसर, ये देखो पिछला आंसर कितना आया था सर, 4 मीटर आया था। अरे दिख रहा है कि नहीं, रुक जाओ, कितना आया था, 4 मीटर आया था। इस बार आंसर और कम आएगा, और आप देखोगे कि वो कम क्यों आ रहा है, वो आपको रीजन समझ में आएगा बिल्कुल, ठीक है। बताते हैं आपको, देखिए ठीक है सर, तो कैसे करें? दो फोर्सेस, क्योंकि ये स्प्रिंग को कंप्रेस कर रहा है तो यहाँ रेस्टोरिंग force ऐसा बनेगा, ठीक, और एक फ्रिक्शन को भी लेना है तो वो भी इस तरफ है। देखते जाओ, spring force friction, spring force friction, spring friction, spring friction. ठीक है सर, तो मेरे बच्चों आप ये बताइए क्या लगाओ sir? Conservation of mechanical energy लगाते हैं वन पे और टू पे और खेल खत्म करते हैं। नहीं लगा सकते। आप सोच रहे होंगे कि सर अब अभी तक तो आप बहुत करवा रहे थे कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, अचानक से क्या हो? Reason being very simple, conservation of mechanical energy जो होता है वो कब आप अप्लाई कर सकते हो, याद है कहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं? उसकी एक कंडीशन है बच्चों, कौन सी कंडीशन है वो थोड़ा सा आपको याद दिलाते हैं। <coughs> कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी यहां पर लगता है, जरा पढ़ के देखिए क्या लिखा है, कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए। अगर कंजर्वेटिव फोर्सेस कार्य कर रहे हैं किसी बॉडी में, वहीं पर टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्ड रहेगी। अच्छा, तो यहां पर कार की बात हो रही है सर, कंजर्वेटिव force तो है हमारे पास, है क्या? अच्छा, कौन सा है सर? ये स्प्रिंग force कंजर्वेटिव है और ये फ्रिक्शन। अरे हाँ हाँ सर, फ्रिक्शन तो कंजर्वेटिव नहीं है। तो बेटा यहाँ पर कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी मत लगाना। तो दूसरा ऑप्शन क्या आ जाता है, उसके पापा, उसके पापा का इस्तेमाल करो, ब्रह्मास्त्र। क्या? Work एनर्जी हर जगह लगेगा, बिंदास लगाओ, कोई दिक्कत नहीं। क्या लगाएंगे हम लोग सर? Work एनर्जी लगाएंगे। चलो लगा करके दिखाते हैं, बस और पानी पी लिया जाए। आह, शांति। <clears throat> चलो देखो, देखते जाओ। सर ये लिख तो दिया आपने, सर लिखना तो बहुत आसान है, ये कैसे करेंगे? दो दो फोर्सेस हैं सर, फ्रिक्शन है, स्प्रिंग force. तो स्प्रिंग force का तो work मेरे भाई तुमको पता ही है। स्प्रिंग force कहाँ लग रहा है? इस तरफ। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? इस तरफ। दोनों विपरीत दिशा में क्या लिखोगे? माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। वो फिर force डिस्प्लेसमेंट करते मत जाना, फालतू टाइम लगता है, फिर एवरेज लोगे वो सब, क्यों झंझट में पड़ना। हाफ के एक्स स्क्वायर मैग्नीट्यूड में होता है। अब अगर force और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में है तो भाई प्लस लो, अगर विपरीत दिशा में है ऐसा तो माइनस लो, खेल खत्म। ऐसा है सर, यहां पर एक तो स्प्रिंग force का work है और एक ये फ्रिक्शन है, तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अब क्या करें? तो सर स्प्रिंग force का work तो आपने बता दिया, स्प्रिंग force लेफ्ट में, डिस्प्लेसमेंट राइट में, तो माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर तो आप लगा दोगे बिंदास। ये फ्रिक्शन वाला work कहां से लाएंगे सर? तो मैं बताता हूं, ठीक। फ्रिक्शन जो है पोजीशन वन से पोजीशन टू, मतलब इतने दूरी के लिए फ्रिक्शन लग रहा है, यही दोनों पोजीशंस के बीच में हमको कार्य करना है, ठीक। तो work done बाय फ्रिक्शन मैं यहां पे अलग से आपको समझाता हूं, force इंटू डिस्प्लेसमेंट। ये जो कौन सा force है तो बच्चों ये जो है ना, ये है छोटा एफ, ठीक है, कौन सा? यही है फ्रिक्शन, ठीक है सर। एकदम बेसिक जो हम जानते हैं वही बताऊंगा आपको, कोई नया चीज नया फॉर्मूला नहीं बताऊंगा। अच्छा, एफ इंटू एक्स। तो बच्चों फ्रिक्शन कहाँ है? सर फ्रिक्शन ना लेफ्ट में लगा हुआ है। अच्छा, और डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? सर डिस्प्लेसमेंट तो राइट में हो रहा है। तो दोनों के बीच में एंगल कितना? सर 180 डिग्रीज। तो यहाँ पे क्या लिखो, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड और एंगल। हाँ सर, माइनस वन है, माइनस एफ एक्स हो गया। अच्छा, फ्रिक्शन बराबर क्या होता है सर? म्यू एन होता है। अच्छा, अरे सर ये एन क्या है? तो बच्चों ये ज़मीन है, ज़मीन से क्या है, एक नॉर्मल लगा एन, ठीक। और ये किसके बराबर रहता है नीचे? सर वेट के बराबर रहता है। वेट क्या होता है? एम जी, मास एम है तो वेट एम जी। तो एन के जगह क्या पुट करोगे? एम जी पुट करेंगे सर। तो रख दो minus mu M G X, ये आ गया। समझ गए? समझ ही गए तुम लोग, समझदार हो, ठीक है। ये रीज़न समझना कि भाई यहाँ पर मैंने मैकेनिकल ENERGY का कंजर्वेशन क्यों नहीं लगाया, ठीक है। ये आपसे टीचर्स भी वाइवा में पूछ सकते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शायद मुझे आंसर नहीं देना था, आप लोग से कमेंट में लिखवाना था, तब ज़्यादा मज़ा आता और समझ में आता कि कितने डिटेल में आप मेरे लेक्चर्स देख रहे हो। तो चलो वैल्यू पुट करते हैं। स्प्रिंग force क्या है सर? माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। ये लो भाई, माइनस प्लस से ना दुनिया बदल जाती है। अगर सही चिन्ह नहीं लगाया ना तो आंसर का बाजा बज जाएगा। Work done by friction minus mu M G X रखो। के टू सर यहाँ पे तो एकदम सुस्त हो जाता है वो, वेलोसिटी जीरो हो जाती है, तो काय का काइनेटिक ENERGY जीरो लिखो। के वन, हाँ सर यहाँ पे एकदम चुस्त है, फुर्तीला है, ठीक है, तो हाफ एम वी स्क्वायर लिख सकते हो। अब कुछ नहीं है, तो के वे की वैल्यूज है ना, ये पिछला ही सवाल का एक्सटेंशन है, तो यहाँ से सारी वैल्यूज उठा लो, के का वैल्यू उठा लो, मास का वैल्यू उठा लो, वी का वैल्यू उठा लो, और यहाँ पर आप पुट कर दो। तो मैं करके दिखाता हूँ। के six point two five into ten raise to three था मेरे ख्याल में, है ना। अच्छा मैंने और सिंप्लीफाई किया है, तो माइनस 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 सबको खलास, ठीक है। मैं जगह अपनी चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ। अब क्या करें, आ, चलो वैल्यू पुट करते हैं। के का वैल्यू रख दिया, x square by two, x square by two. Mu जो है सवाल में बच्चों 0.5 है, दिखा 0.5। मास कितना है 1000, जी का वैल्यू 10 ले लो, आसान पड़ता है। 9.8 से फिर वो यार वो कैलकुलेशन कौन झंझट में पड़े, 10 लो, खेल खत्म करो, अनलेस अदरवाइज स्टेटेड। ठीक है सर, एक्स लिख दिए। हाफ एम वी स्क्वायर लगाना है तो मास 1000 है, वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकेंड, ये लो यहाँ भी लिख दिया मैंने। भाई अब मुझे बख्श दो, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, एक बनेगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन फिर से minus B plus minus under root of B square minus four A C upon two A, दो रूट्स आएंगे। कैसे आएंगे बच्चों, एक पॉजिटिव आएगा एक नेगेटिव आएगा। जो पॉजिटिव है उसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है, जो नेगेटिव है उसको नकार देना है। समझ गए? यही है कहानी। कैसा लगा? क्वेश्चन का एक्सटेंशन था, थोड़ा सा एक लेवल अप था। यहाँ पे दो फोर्सेस के साथ work किया हम, और साथ में हमको ये भी समझ में आया कि भाई यहाँ कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY नहीं चलेगा, यहाँ कुछ और करना पड़ेगा। समझ में आया? चलो ये भी समझ गए यार तुम, बढ़िया। थोड़ा समय दे के बताता हूँ भाई, स्पीड को बढ़ा लिया करो आप। चौथे सवाल पे आते हैं। स्प्रिंग के बारे में बात हो रही है, के का वैल्यू है 24।
ठीक है, स्प्रिंग मास सिस्टम है, mass M four kilo, four K G, block initially rest पे, सरफेस फ्रिक्शनलेस है, अच्छी बात है भाई फ्रिक्शनलेस है तो, नहीं तो टेंशन हो जाता है ना फ्रिक्शनलेस। अगर फ्रिक्शन रहेगा तो फिर तो भाई ENERGY कंजर्वेशन मतलब मैकेनिकल ENERGY का आप नहीं लगा पाओगे। आपको बताना है ब्लॉक का स्पीड कितना है जब वो 0.5 मीटर चल चुका है 10 न्यूटन का force अप्लाई करने के बाद। ये है कंडीशन, देख लो अच्छे से। 24 न्यूटन पर मीटर, ठीक, मास कितना सर 4 किलो का, ये 4 किलो का, ये दिख गया आपको यहाँ पे ये, ठीक। कितना force लगा 10 न्यूटन का। अब जाहिर सी बात है जब ये force लगेगा, ये कांस्टेंट है ना बाय दी वे force, ठीक है, ये यहाँ पे आ गया। कितना डिस्प्लेसमेंट है वो 0.5 मीटर का डिस्प्लेसमेंट। आपको बताना है ब्लॉक की स्पीड कितनी है। इंटरेस्टिंग सवाल है, ठीक है, चलो देखते हैं कैसे होगा ये। ये दोनों पोजीशंस हैं, इन दोनों के लिए आप लगा दो WORK ENERGY। मैंने इसको WORK ENERGY से बनाया, ठीक। 10 न्यूटन का force है, यहाँ पर एक और force आएगा, कौन सा, ये स्प्रिंग force आएगा। चलो एक तो WORk done में 10 न्यूटन का force आ गया, कितने देर के लिए, देर मतलब कितने डिस्टेंस के लिए, 0.5 मीटर के लिए, एक तो ये चीज हुई। उसके बाद स्प्रिंग force भी एक्टिव रहेगा पोजीशन 1 से पोजीशन 2 के बीच में। अगर इसको बाहर की तरफ खींच रहे हो तो स्प्रिंग force इस तरफ आएगा और डिस्प्लेसमेंट इस तरफ हो रहा है, तो दोनों के बीच में एंगल ये रहेगा। तो सीधी सी बात है दोनों अलग अलग डायरेक्शंस में, तो जो WORk done होता है वो कैसा होता है सर, माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। अब तो घुस गया ना दिमाग में, देख लेना स्प्रिंग force कहाँ लगा हुआ है, डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है, उस हिसाब से डिसाइड हो जाएगा प्लस लेना है कि माइनस। ये work done by 10 newton force, work done by spring force is equal to change in kinetic energy. Zoom करके देख लो यार, ये लो, ये लो, चलो दिख गया, work done by 10 newton force, इसके कारण WORK, force है तो WORK है ना भाई, इस मास में लग रहा है ना। फिर स्प्रिंग force, तो वो भी 1 से 2 के बीच में एक्टिव रहेगा स्प्रिंग force भी, और धीरे धीरे उसकी वैल्यू बढ़ती जाएगी जैसे जैसे डिस्प्लेसमेंट बढ़ते जाएगा। चेंज इन काइनेटिक ENERGY। अब सर क्या करें, देखिए क्या करना है, ठीक है, करते हैं, थोड़ा सा छोटा हो जाता हूं मैं। देखिए force एक बार में रख रहा हूं, WORk done क्या होता है, force डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, आप याद रखो force इंटू डिस्प्लेसमेंट, वैसे वेक्टर में ये होता है। अब मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड और दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल, तो मेरे भाई 10 न्यूटन कहाँ है सर, दाएँ तरफ जा रहा है, ये 10 न्यूटन है। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है सर, वो भी राइट में हो रहा है, ये डिस्प्लेसमेंट। तो मेरे भाई दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो थीटा बराबर कितना होगा सर, 0 डिग्री होगा। तो यहाँ पे रखो 10 इंटू 0.5 कॉस 0। हाँ सर ये तो समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। चलो स्प्रिंग force, तो स्प्रिंग force कहाँ लग रहा है सर, स्प्रिंग force एक्चुअली ना, क्योंकि स्प्रिंग को खींचा जा रहा है तो वो रिस्टोरिंग force इधर लगेगा, स्प्रिंग force इस तरफ लगेगा। डिस्प्लेसमेंट कहाँ, इस तरफ हो रहा है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में। सीधा लिखो माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर, ये रहा। <laughs> ठीक, के और एक्स स्क्वायर कितना है, मतलब पॉइंट फाइव का स्क्वायर। समझ गए? मैंने चाहता तो पूरा फॉर्मूला वॉर्मूला लिख के कर सकता था, मैं एक बार में हाफ के एक्स स्क्वायर लगाया, वो भी माइनस साइन के साथ। क्यों? क्योंकि ये है स्प्रिंग force, ये है डिस्प्लेसमेंट। ये रीजन आपको समझ में आना चाहिए। ओके सर, टू पर काइनेटिक ENERGY, सर ये तो मोशन में है, ये देखो है कुछ वेलोसिटी सर, टू पॉइंट पे ना कुछ वेलोसिटी तो है सर, तो हाफ एम वी स्क्वायर लिखो। ठीक, मास कितना है? तो सर चार किलो का मास है, बहुत बढ़िया। और इनिशियल वेलोसिटी कितनी है यहाँ पे? सर है ही नहीं, कोई वेलोसिटी नहीं थी इनिशियली, वो तो दस न्यूटन का force लगा, उसके बाद वो धीरे धीरे वेलोसिटी आती गई उसमें। ठीक है, तो जीरो कर दो। अब बच्चों आपको इसको वी के लिए सॉल्व करना है, सॉल्व कर लोगे तो आंसर आएगा ये ना वन मीटर पर सेकेंड। समझ गए? स्पीड बढ़ा करके देखना, थोड़ा मैं समय लेकर बताता हूँ। मैं सवालों को ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ कि ये पांच सवाल देखने के बाद आप पचास सवाल बना लोगे work पावर ENERGY पे, कॉन्सेप्ट इतने क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, क्वालिटी पे ध्यान देना है मुझे, ना कि क्वांटिटी पर। पांचवें सवाल पे आते हैं। तो यहाँ पे ज़रा जूम करता हूँ। एक मेटल बॉल है जिसका मास है एम, एच हाइट से ड्रॉप करते हैं, बहुत बढ़िया। ठीक है, ये फोटो दिया हुआ है इस सवाल में, पहला फोटो दिया हुआ है, बाकी अगले दो फोटो हमको बनाने हैं। At the top on a platform fixed at the top of a vertical spring as shown below, what is K? K की वैल्यू हमें कैलकुलेट करके बतानी है। तो कंडीशन जो है बच्चों ऐसी है, एक बॉल है, यहाँ पर हम उसको होल्ड करके रखें, क्या होल्ड करके पकड़ के रखें, we are holding it right now. ठीक है, ये अब हमें क्या करना है, इसको छोड़ देना है। जब इसको छोड़ोगे तो वो इस कटोरी को, ये पैन है ना यहाँ पे, जैसे इसको हिट करेगा तो वो कुछ ऐसा दिखाई देगा। मैंने एक और फोटो ले लिया, वो पोजीशन टू है। अब क्या होगा, ये पैन, ये बॉल और ये स्प्रिंग का अरेंजमेंट, ये तीनों के तीनों एक साथ नीचे आएंगे और स्प्रिंग कंप्रेस होते जाएगा। वो है हमारा फाइनल पोजीशन थ्री, और इसी को मैंने डेटम मान लिया। अब भाई work ENERGY लगाते हैं तो डेटम लेना पड़ता है। ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY लगाओगे तो फिर टेंशन की बात नहीं। चलो एनीवे, क्या निकालना है सर, आपको बताना है कि ये जो स्प्रिंग है उसके लिए के का वैल्यू कितना है। कर लेंगे, बिल्कुल कर लेंगे। वन और थ्री पे ENERGY इक्वल कर दो पहले तो ये तरीका, मैं आपको बहुत सारे तरीके बताऊंगा। चलो देखो, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY की ओ एम ई, तो वन पे क्या है सर, बेचारा एकदम सुस्त है ना, वेलोसिटी है, हाँ बस पोटेंशियल ENERGY है सर, क्योंकि इस डेटम लेवल से वो काफ़ी ऊपर है। तो यहाँ पर देखो, एक तो वन से टू और ये टू से थ्री, ये टोटल जर्नी हो रही है ना। खैर आप अभी फिलहाल वन पे फोकस करो। वन पर क्या है, तो वन पर है सर पोटेंशियल ENERGY। चलो के प्लस यू, के प्लस यू करके लिख देते हैं इसको। वन पे क्या है, कौन सी है पोटेंशियल ENERGY सर, ये जीपीई लिखा है आपने, मतलब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ENERGY है भाई। इसके पास कौन सी पोटेंशियल ENERGY है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ENERGY। के वन कुछ है क्या, नहीं सर जीरो है।
आप ही ने तो होल्ड करके रखा है। हाँ भाई, यू थ्री यहाँ पे, तो यहाँ पर सर इसी को डेटा माना है आपने, ठीक है, लेकिन सर यहाँ पे स्प्रिंग कंप्रेस हुआ है, स्प्रिंग कंप्रेस हुआ है कितना, एक्स अमाउंट से कंप्रेस हुआ है। तो अगर इसको डेटा मान लिया तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ENERGY तो खत्म है, तो उसको भूल जाओ। ये जो यू है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है पता है? ये स्प्रिंग पोटेंशियल ENERGY बोले तो Elastic Potential Energy को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक। क्योंकि स्प्रिंग जो है इतने अमाउंट से कंप्रेस हो गया, वो अमाउंट है एक्स, तो यहाँ पे हाफ के एक्स स्क्वायर वाला हिसाब किताब आएगा, आते हैं उस पर, ठीक है। और के थ्री कितना होगा सर? यहाँ पर देखो असल में क्या हो रहा है, यहाँ टू से लेके थ्री में यहाँ हो रहा है डिसिलरेशन, बोले तो यहाँ पे जो एक्सेलरेशन भी है वो नेगेटिव नेचर का है, मतलब वेलोसिटी को कम कर देगा। क्या कर देगा? कम कर देगा। और करते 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 एक मैक्सिमम वैल्यू से वो पहुंचा देगा जीरो मीटर पर सेकेंड तक। ये कंडीशन है थ्री पे। ऐसी कंडीशन के लिए आपको के की वैल्यू निकालनी है, variable टाइप का सवाल है। आप देखो के थ्री कितना हो गया, जीरो हो गया। अच्छा, जीपीई कितना होगा, समझ में आया? ये डेटा में X plus H, M G H plus X, okay. पुराने वीडियोस जो देखें वो समझ गए मैंने क्या किया। Zero is equal to E P E, elastic potential energy कितने से कंप्रेस हुआ सर, एक्स अमाउंट से, तो हाफ के एक्स स्क्वायर बिंदास लिखो। यहां से आप के की वैल्यू कैलकुलेट कर लो भाई, गणित समझ जाना, ये आ गया के का वैल्यू, समझ गए इतना, देख लो अच्छे से। ये तो आसान है सर, मजा तब आएगा जब आप work ENERGY से समझाओगे। तो सर आ, क्या करना है, के का वैल्यू निकालना है। चलो वन से टू पूरा देखो आप जर्नी, वन से टू फिर टू से थ्री, तो जीपीई जीपीई, हाँ जी बिल्कुल, ये अगर डेटम है तो यहाँ पर भी उसके पास ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ENERGY है, यहाँ पर भी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है। हाँ डेटम पर जीपीई का वैल्यू जीरो हो जाएगा, खत्म। हाँ लेकिन सर टू से थ्री के बीच में Elastic Potential Energy भी है, तो ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, आप ऐसा सोचो यहाँ पर कौन सा force है, एमजी, तो यहाँ पर कौन सी ENERGY आएगी, जीपीई, ठीक है। यहाँ पर कौन सा force लगा है सर, एमजी, तो कौन सी ENERGY आएगी सर, जीपीई। तो मैं एक बार में उसको लिखूंगा एमजी एच प्लस, समझ जाओगे, देखते जाओ आप, ठीक है। लेकिन यहां पर सर टू से थ्री के बीच में क्या हुआ है, स्प्रिंग जो है वो कंप्रेस हुआ है, ठीक है, एक्स अमाउंट से। तो स्प्रिंग कंप्रेशन के कारण यहां पर भी एक work होगा, ठीक है, अभी समझ में आएगा। देखो चलो work done टू से थ्री, कौन सी, Elastic Potential Energy, ठीक है, आएगा समझ में आएगा। फोर्सेस कौन सा है, यहाँ स्प्रिंग force, यहाँ पे force of gravity, force of gravity, ये spring force, change in kinetic energy, ठीक, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY देख लिए, अब work ENERGY थ्योरम भी देख लो। तो इन दोनों को मिला करके एक बार में हम क्या करते हैं, लिख देते हैं M G H plus X, ठीक है।
Elastic Potential Energy कितना होगा? ये देखो इतना होगा। अरे सर ये क्या कर दिया आपने, ये माइनस में लिखा है। अरे हाँ भाई माइनस में तो होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो जर्नी है ना टू से थ्री के बीच में, इस जर्नी के दौरान देखो स्प्रिंग force, क्योंकि स्प्रिंग नीचे दब रहा है तो रिस्टोरिंग force कहाँ लगेगा सर? ऊपर लगेगा। डिस्प्लेसमेंट कहाँ सर? नीचे। डिस्प्लेसमेंट नीचे हो रहा है, स्प्रिंग force अगर ऊपर लग रहा है तो बच्चों दोनों अगर विपरीत डायरेक्शन में है, ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर ही तो आपको लगाना है। मैंने कुछ नहीं गलत किया, मैंने जो पढ़ाया, जो समझाया, जो physics है एग्जैक्टली उसी को अप्लाई किया। आ गया बराबर के थ्री। यहाँ पर तो सर बिल्कुल सुस्त और यहाँ पर भी सुस्त, बीच में वेलोसिटी था, तो ये दोनों के दोनों जीरो हो जाएँगे। ठीक है, सॉल्व कर लो, आ जाएगा आंसर। आ गया, बहुत आसान है। क्या सर, ठीक है, principle of conservation, principle of conservation of mechanical energy आपने लगा के दिखाया ये वाला, चलो ठीक है। आपने work ENERGY थ्योरम भी लगा दिया, चलो ठीक है सर, कौन सी बड़ी बात है, बहुत लोग लगा लेते हैं। इन दोनों को मत लगाओ आप, फिर आंसर निकाल के बताओ, तब मजा आएगा। अच्छा चैलेंज कर रहे हो, इन दोनों को ना लगाएँ और फिर भी आपको उत्तर चाहिए, तो चलो अगले तरीके पे चलते हैं। और यहाँ पर हम लोग स्वयं आइजैक न्यूटन का नाम लेंगे और उनके लॉज ऑफ मोशन, जो कि सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है, उसको लगा करके कुछ कुछ खेलते हैं। चलो एंजॉय करेंगे भाई। देखो ये तुम लोग मेरे को चैलेंज कर रहे हो, ठीक है, और वो भी यहाँ पर मैं आपको Newton second law of motion लगा करके करके दिखाऊँगा, लेकिन थोड़ा सा टेक्निक जो है, लेंथ जो है उसका बड़ा हो जाएगा, लेकिन आप ये ध्यान रखना, इस सोल्यूशन को देखना बहुत ज़रूरी है, तब आपको समझ में आएगा physics में हर चीज़, लॉज ऑफ मोशन जो है वो ENERGY कंजर्वेशन से रिलेटेड हर चीज़, एवरीथिंग इज कनेक्टेड, इसलिए तो एक सीक्वेंस में पढ़ाया जाता है। चलो तो जर्नी जो है वो इस एक्सिस में हो रहा है। ये कौन सा एक्सिस होता है सर? ये होता है वाई एक्सिस। बहुत बढ़िया, वाई एक्सिस, ठीक। Net force is equal to M A, यही होता है। तो हाँ सर, के की वैल्यू निकालनी है तो सर के तो पिक्चर में ही नहीं आता वन से टू के बीच में, तो क्या करोगे? छोड़ दो वन से टू की जर्नी को। हाँ सर, टू से थ्री की जर्नी में के पिक्चर में आता है, के मतलब स्प्रिंग पिक्चर में आता है एक प्रकार से, तो इसी में कुछ ना कुछ लोचा लफड़ा है, करना पड़ेगा हमें। तो नेट force क्योंकि वाई डायरेक्शन में हो रहा है तो मैंने सबस्क्रिप्ट में वाई लिखा है और एक्सेलरेशन भी वाई डायरेक्शन का है, तो देखोगे समझ में आएगा यार, मुझे थोड़ा समय दो। अच्छा सर ठीक है, तो यहाँ पर फोर्सेस कौन से लग रहे हैं आप देखिए, ये जो मेटल बॉल है इसके ऊपर दो फोर्सेस लग रहे हैं। ये मेटल बॉल बनाया मैंने, एक तो स्वयं क्योंकि उसके पास मास है तो वेट, गुरुत्व, ठीक है, force ऑफ ग्रेविटी। दूसरा स्प्रिंग को नीचे लेके जा रहा है, स्प्रिंग कंप्रेस हो रहा है तो वो रेस्टोरिंग force कहाँ लगाएगा, ऊपर। स्प्रिंग कंप्रेस हो रहा है तो वो एक्सपांड करने का प्रयास करेगा। स्प्रिंग अगर डिस्प्लेस नीचे हो रहा है तो रेस्टोरिंग force ऊपर लगेगा, ठीक है। लिख दिया है मैंने zero plus K X by two, क्योंकि रेस्टोरिंग force तो टू से थ्री तक कंटिन्यूसली बढ़ते जाएगा, जीरो से के एक्स तक। क्या करोगे, zero plus K X by two लिखोगे एवरेज, ठीक है, ठीक है, चलो चलो तो रखो ना ये वैल्यूज को, रखोगे तो क्या होगा देखो, चलो इसको ऐसे लिखो आप, M G minus F S, ठीक है, एफ एस बोले तो स्प्रिंग force, रखेंगे बाद में ये वैल्यू को, एम ए टू से थ्री, दो से तीन, अच्छा ठीक है, टू से थ्री की जर्नी पर मैं फोकस कर रहा हूँ, तो टू से थ्री देखो आप, ये भी हो गया सर। अब एक काम करते हैं, एक्सेलरेशन तो सर हमारे पास है नहीं दो से तीन के बीच में, ठीक है, तो वो कैलकुलेट करना पड़ेगा। उस वैल्यू को जब आप यहाँ पर प्लग इन करोगे तभी हमारा काम होगा। कैसे करेंगे, तो टू से थ्री की जर्नी पे फोकस करो। V square minus U square बराबर टू ए एस होता है, हाँ सर, तो टू से थ्री ये फाइनल, ये initial, V three square minus V two square is equal to two A S लगा दिया। टू से थ्री के बीच में एक्सेलरेशन जो है तो ए टू थ्री लिख दिया। बात समझ में आया, एकदम क्लैरिटी के साथ, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। डिस्प्लेसमेंट दो से तीन के बीच में डिस्प्लेसमेंट कितना है, एक्स है। दो से तीन के बीच का एक्सेलरेशन, हाँ देखने वाली बात है। थ्री पर वेलोसिटी सर बिल्कुल जीरो हो जाती है, एकदम सुस्त हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर वेलोसिटी रहती है सर, क्योंकि देखो ऊपर से जब आप इसको ड्रॉप करोगे तो यहाँ पर वेलोसिटी है जीरो मीटर पर सेकेंड, यहाँ पर वेलोसिटी है ये, क्योंकि पोजीशन टू आपने लिखा है तो इसको we to बोलेंगे। और अच्छे से एकदम रियलिस्टिक दिखाएं आपको तो यहाँ पर कुछ वेलोसिटी के साथ वो स्ट्राइक करता है, इस वेलोसिटी को हम कहेंगे we to, और यहाँ पर फिर से सर वो धीरे धीरे वेलोसिटी कम होती जाती है, डिसेलरेशन होता है, तो वेलोसिटी जीरो मीटर पर सेकेंड हो जाती है। ओके, अब अगर मैं यहाँ पर आगे रखूँ, वी थ्री की वैल्यू जीरो रख दी, वी टू तो है कुछ, कितना है देखते हैं, टू एक्सेलरेशन इंटू एस के जगह एक्स लिख दिया मैंने, तो इसको सॉल्व करोगे तो ये आ गया एक्सेलरेशन का वैल्यू। अरे सर ये तो फिर से फंस गए, कैसे, ये देखो ये we to square आ रहा है, है क्या आपके पास, कैलकुलेट कर सकते हैं क्या, बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे, तो एक और जर्नी ले लो, वन से टू, वन से टू की जर्नी ले लो, फिर से V square minus U square बराबर टू एस, मतलब V two square minus V one square बराबर टू ए एस। अब ये जो एक्सेलरेशन है वन से टू जर्नी का है, तो मासूम बच्चों जरा ये बताइए वन से टू के बीच में ये जो एक्सेलरेशन है कितना है, कहाँ है सर, हमारे को तो पता ही नहीं है। अरे पता है तुमको, वन से टू के बीच में स्प्रिंग है क्या, नहीं है, कुछ नहीं है वन से टू के बीच में, क्या है, प्रा-, प्राकृतिक एक्सेलरेशन है। कौन सी है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, बोले तो जी, बोले तो चाहो तो टेन लिख लेना, चलो इसको variable टाइप का सॉल्व कर देते हैं, ये लो, ठीक, यहाँ पर वेलोसिटी है, यहाँ पर जीरो है, बिल्कुल मैंने वैसे ही प्लग इन कर दिया। We to square की वैल्यू मुझे यहाँ पर रखनी, तो मैं we to square ही निकालता हूँ, टू जी एच आया, उसको यहाँ पे रखो तो two two cancel, G H upon X, वो भी माइनस साइन के साथ, ये आ गया। इसको उठा करके यहाँ पे आप रखना है, दिखाएं एक बार में, ये एफ एस की वैल्यू भी रखनी है यहाँ पे। चलो माइनस एफ एस की वैल्यू हो गई बराबर mass into acceleration minus G H by X, ये रख दिया मैंने। इसको सॉल्व करना है यार, ठीक है, जगह बदलना पड़ेगा भाई मुझे, और छोटा हो जाओ। ये दिख रहा है कि नहीं, ये वैल्यू दिख रहा है, हाँ देख लिए। चलो अब मैं वापस आ जाता हूँ यहाँ पे। तो थोड़ा सा यार इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये तो समझ गए, ठीक है। क्या निकालना है, के का वैल्यू। तो के को एक तरफ ले जाओ, ये minus M G H by X को लेफ्ट में लाओ तो वो प्लस हो गया। और एक काम करते हैं सर, एक्स को एलसीएम ले लेते हैं, है ना, एम जी कॉमन ले लेते हैं, एक्स प्लस एच हो जाएगा कुछ ऐसा, ठीक है। ये देखो, तो ये टू उधर गया, एक्स नीचे आया तो एक्स स्क्वायर हो गया। अल्टीमेटली आंसर वही आया भाई, इससे ज़्यादा और नहीं हो सकता। आपने सबसे पहले कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल ENERGY देखा, ये WORK ENERGY, और ये <coughs> थोड़ा सा काइनेमेटिक्स का तड़का लगाया हमने, फिर थोड़ा सा न्यूटन लॉज ऑफ मोशन छोंक दिया, तो बस बन गया, सवाल बन गया, ठीक है। <coughs> गले में खराश आ गया, राइट। तो बच्चों यहाँ तक अगर आप लोग पहुँच चुके हैं और आपने पेशेंटली देखा है तो सबसे पहले मैं आप सबको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा, you have a lot of patience, ठीक है। ये सारे प्रॉब्लम्स बड़े इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट्स को बेहतर करने के लिए। I encourage all of you to solve more problems based on work power energy, जितना ज़्यादा सवाल हो सके बनाओ, ठीक है। और अगर वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो भाई थोड़ा सा प्यार मुझे दो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब करो और सारे नोटिफिकेशंस को ऑन कर लो, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much, good day.